किसी ने क्या खूब कहा है कि कोशिशों के बाद भी कभी हो जाती है हार, होकर निराश मत बैठ जाना, मन को अपने मार, बढ़ते रहना, सदा आगे, चाहे जैसा भी हो मौसम, क्योंकि पा लेती हैं चेंटी भी, गिर गिर कर मनजिले हर बार. आज मैं आपको एक ऐसी कहानी सुनाओंगी, जो हमें अपने लक्षे की ओर बढ़ने में हमें प्रेरित करती है, एक बार एक लड़का अपने घर में बहुत ही आगयकरी और महनती था, हमेशा वो अपने माता पिता और दादा दादी की बात मानता था, जब वो बड़ा हुआ कॉलेज में दाखला लिया, तो कुछ दिनों बाद घर वालों को उसका सभाव बदला बदला लगा, जब घर वालों ने पता किया, तो ने पता चला, कि कॉलेज में उसके कुछ ऐसे दोस्त बन गए, जो अवारा किसम के हैं, नशे और सिनेमा के आदी हैं, ऐसे संगत में प मैं बड़ा हो गया हूँ मुझे खुद पता है कि मुझे क्या करना है आप मुझे मत बताइए तो वो लड़का अपनी मर्जी मताबिक ही हर काम करता थोड़े दिनों बाद जब रिक्षा शुरू हो गई तो उस लड़के की ज्यारा त्यारी नहीं थी क्यूंकि वो दिन भर अ से भी इस बात का बहुत बड़ा जटका लगा अब वो चुप चुप रहने लगा उसके दोस्त भी धीरे धीरे उसके दूर होने लगे वो निराशा में रहता और ज्यारादर घर पर ही रहता एक रिन उसके दादा जी आग सेक रहे थे वो लड़का उनके पास आकर बैठ ग दिया तो धीरे धीरे उसके आग खतम हो गई वो चलना बंद हो गया तो लड़के ने अपने दादा जी से कहा कि आपने इस जलते हुए कोईले को मिट्टी में क्यों रख दिया इसकी तपश को खतम हो गई है तो दादा जी ने कहा इस कोईले की टुकडे की कापलियत अभी भी खतम नहीं हुई है बस ये थोड़े समय के लिए बंद हो गया है अगर मैं इसी दुबारा आग में रखूंगा तो ये फिर से जलना शुरू हो जाएगा दादा जी ने कहा बेटा तुम्हारी जिंदगी भी इस कोईले की तरह है जिस तरह मिट्टी में रखने के कारण ये कोईला जलना बंद हो गया उसी तरह बुरी संगत के कारण तुम पीछे हो गए हो अगर तुम कोशिश करो तो तुम दुबारा से पहले की तरह महनत करके टॉप कर सकते हो तब से वो लड़का दुबारा पढ़ाई पर दियान देने लगा और अपनी महनत से उसने दुबारा से टॉप किया हम अपनी जिन्दगी में कई बार गिरती हैं और उठते हैं जो लोग गिर कर दुबारा उठने की कोशिस नहीं करते वो कभी कामियाब नहीं होते लेकिन आपको हर वार गिनने पर उठना है और उठकर दोड़ और आप एक दिन जरूर ही कामियाब होंगे